हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी गाच्छी टिपस यूटूब चेनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किचन में सिंख कीदर होना चाहिए आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा तक आपको पूरी जनकरी प्रहप्त उसके घर में रसोई घर सबसे मैं तो पूरण हिस्सा मना जाता है कहते हैं घर की खुस्यों से लेकर हमारी हेल्थ तक रसोई घर के सही रख रखाओ पर निर्बर करती है वास्थु शास्तर के अंसार अगर हमारे घर की किचन की दिशा शुब है तो ऐसा होने से परिवार के सद्धक्षियों के भगे में वुरीदि होती है शुब दिशा में रसोई गरोने पर माल लक्समी हमेशा महरबान रहती है और घर में हमेशा सुक्षमरीदी का वास बना रहता है तो वहीं अगर रसोई घर का एक भी समान वास्तू के अंसार ने हो तो इससे घर की आर्थी किस्तिती वै शेहत पर बुरे असर पड़ता है ऐसे में अगर आप भी अपनी शेहत और या फिर धनहानी से परेशान है तो आज हम आपको बताएंगे वास्तू के इसाब से किचन की सही दिशा वै किचन की समान का सही रख रखाऊ कैसे करें इसके बारे में जानकाई देने जा रहे हैं वरस्तु सास्तर के अंसार रसोईगर आगने एकोण यानि की दक्षिन और पुरव दिसा में होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर होना सुब फलदाई होता है इससे मंगल गरे किया शुबता दूरो तिये इस सथान पर रसोईगर होने से शुब परिणाम मिलते हैं इसलिए रसोईगर को दक्षिन पुरव दिसा में बनाना अच्छा मना जाता है यदि ऐसा नहीं है तो इस से गर में रहने वालों को शेहत खास तोर पर मेलाओं की शेहत पर विपरित प्रभाव पड़ता है और अंधन की हनी भी होती है वास्तु सास्तर के अंशार रसोई में दो मेतो पुरण चीजों का ध्यान रखना बेहत जरूरी है जिसमें आग की दिसा और दूसरा है जल की दिसा रसोई में चुल मेशा दक्षिन पुरो दिसा में होना चाहिए क्योंकि यह दिसा अगनी के लिए उत्तम मानी जाती है हमेशा ध्यान रखें कि बोजन बनाते समय आपका मुहें पुरो दिसा की ओरोना चाहिए इसके लिए उत्तर वै दक्षिन दिसा है शुब मनी जाती है शाथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि अगर किचन में जाडू पोचा या सफाही का कोई शामान रखते हैं तो इसे द दक्षिन पश्चिम दिसा में रख सकते हैं जो दक्षिन पश्चिम दिसा का कोणना होता है उस दिसा में रख सकते हैं जिस घर मेरा सोही घर दक्षिन पुरो यानि कि आगने अकोण में नहीं हो तो वो लोग अपनी किचन में यग करते हुए रीशियों की फोटो लगा सकत ये सुब मना जाता है इसके अलावा माइक्रोवेव, मिक्सर या अन्य दातू उपकरण दक्षिन पुरो में रखें फरीज उत्रपस्चिम दिसा में रखें डश्ट बिन को रसोई से बाहर रखें बताते चलें रसोई घर में पूजा का स्थान बनाना सुब नहीं मना जाता ह इसलिए रसोई घर में पूजा स्थल नहीं बनाएं आपकी जानकरी के लिए बता दें वास्तू के अंसार रसोई में हरा महरून या फिड सफेद रंग के पत्थरों का इस्तमाल करें ये बहुती शुब मना जाता है इससे आपके घर में बरकत बढ़ती है तो दोस्तों ये जानकरी आपको तुरंत मिलसके इसलिए सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाना है इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों